EduSeeker में आपका स्वागत है। आज की अगर कांग्रेस की बात करें तो कई सारे लोग कांग्रेस की लीडरशिप की क्राइसिस के बारे में बात करते हैं, लेकिन एक टाइम ऐसा था, एक ऐसी कांग्रेस की लीडरशिप थी जिसके लिए Morris Jones ने काफ़ी तारीफ की थी। उन्होंने लिखा था कि कांग्रेस की लीडरशिप में आइडियोलॉजिकल फ्लेक्सिबिलिटी पाई जाती है, कल्चरल एडेप्टेबिलिटी पाई जाती है, स्किल ऑफ नेगोशिएशन पाया जाता है और कांग्रेस की लीडरशिप के पास बार्गेनिंग पावर है। तो ऐसा कांग्रेस उस टाइम क्या कर रही थी कि Morris Jones जैसे स्कॉलर ने कांग्रेस के लिए ये सब लिखा। ये तो हम इस video में समझेंगे, लेकिन Morris Jones के जो फेमस आइडियाज है जैसे mediating framework, saintly idioms, bargaining federalism, dominant party system, उसको भी हम इस video में समझने की कोशिश करेंगे। इसके साथ ये भी जानना बहुत दिलचस्प होगा कि Morris Jones ने नाइनटीन सिक्सटीज़ में एक फेमस आर्टिकल लिखा था, इंडियाज पॉलिटिकल मिरेकल। तो ऐसा इंडिया में कौन सा राजनीतिक करिश्मा हुआ था जिसके बारे में Morris Jones बात करते हैं, वो भी हम इस video में समझेंगे। लेकिन सबसे पहले जानते हैं उनकी ब्रीफ बायोग्राफी के बारे में। वो पैदा होते हैं नाइनटीन एटीन वेल्स यूके में और अपनी पढ़ाई करते हैं यूनिवर्सिटी कॉलेज हैम्पस्टेड और लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में। कुछ टाइम के लिए नाइनटीन फोर्टी वन से नाइनटीन फोर्टी सिक्स में वो इंडियन आर्मी में सर्व करते हैं as a lieutenant colonel public relation director की पोस्ट पर। नाइनटीन फोर्टी सिक्स से नाइनटीन फिफ्टी फाइव में वो पॉलिटिकल साइंस के लेक्चरर रहते हैं लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में। उनके जो मेन वर्क्स है वो आपकी स्क्रीन के सामने कुछ इस तरह से रहे, इसको आप जरूर नोट कर लीजिए, एग्जाम में आपको पूछे जाएंगे। तो चलिए कुछ उनके मेन political ideas की बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनका Mediating Framework का आइडिया। उनकी famous book the government and politics of India में Morris Jones कहते हैं जो Indian Politics है वह गवर्नमेंट और मूवमेंट में एक इंटरेक्शन है जो Mediating Framework के विदिन काम करती है। अब इसका मतलब क्या हुआ उसको समझने के लिए हम सबसे पहले समझेंगे कि Morris Jones गवर्नमेंट किसको मानते हैं। Morris Jones कहते हैं कि नाइनटीन फोर्टी सेवन से पहले इंडिया में ब्रिटिश इंडियन ब्यूरोक्रेसी थी और वही नाइनटीन फोर्टी सेवन के बाद एक एडमिनिस्ट्रेशन मशीनरी आती है जिसमें कैबिनेट मिनिस्टर आते हैं, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर आते हैं, प्लानिंग कमीशन आता है। आप कह सकते हैं वो वाली बॉडीज आती हैं जो इंडिया की पॉलिसीज और लॉ को बनाने में और इंप्लीमेंट करने में काम करती है, उसको ही Morris Jones गवर्नमेंट कह रहे हैं। अगर मूवमेंट की बात करें तो Morris Jones कहते हैं नाइनटीन फोर्टी सेवन से पहले कांग्रेस की जो स्ट्रगल दिखती है इंडिया की independence के लिए वो मूवमेंट का रोल प्ले करती है, कांग्रेस एक मूवमेंट का रोल प्ले करती है। लेकिन नाइनटीन फोर्टी सेवन के बाद कांग्रेस में कुछ ऐसी पॉलिटिकल फोर्सेस काम करती हैं जो कांग्रेस के विदिन और आउटसाइड दोनों ही काम करती हैं। विदिन में कांग्रेस के कुछ लीडर काम करते हैं और आउटसाइड कुछ प्रेशर ग्रुप्स जो है वो काम करते हैं। चाहे कांग्रेस पार्टी हो, ऑपोजिशन पार्टी हो या प्रेशर ग्रुप्स हो, इन सभी का एम यही था कि इंडिया को और भी ज़्यादा प्रोग्रेसिव बनाया जाए। अब हम बात करते हैं Mediating Framework की। Morris Jones मानते हैं कि Mediating Framework में कॉन्स्टिट्यूशन, पार्लियामेंट्री सिस्टम, जुडिशरी, ये तीनों चीज़ें आ जाती हैं। और ये जो Mediating Framework है गवर्नमेंट और मूवमेंट के लिए रिस्ट्रेन का काम करता है, चेक एंड बैलेंस बनाकर रखता है ताकि गवर्नमेंट और मूवमेंट जो है वो आर्बिट्रेरी काम करने ना लग जाए। अब हम बात करते हैं उनके पार्टी सिस्टम के आइडिया की। Morris Jones ने दो रीजन में पार्टी सिस्टम पर काम किया था, एक अफ्रीकन नेशन पर और एक इंडिया पर। Morris Jones ने अपनी स्टडी में यह पाया था कि मोस्टली अफ्रीकन नेशन में वन पार्टी सिस्टम पाया जाता है, लेकिन इंडिया में वन पार्टी सिस्टम नहीं, इंडिया में Dominant Party-System पाया जाता है। बिल्कुल वैसे ही जैसे Rajni Kothari ने कहा था कि इंडिया में Dominant Party-System पाया जाता है। तो Morris Jones का मानना था कि ये जो इंडिया में Dominant Party-System पाया जाता है जिसमें कांग्रेस डोमिनेट करती है, वो डेमोक्रेसी के लिए थ्रेट नहीं है, ना ही कांग्रेस जो है अपने डिसेंट को सप्रेस करती है, यानी ऑपोजिशन की जो वॉइसेस हैं उनको भी फ्रीली एक्सप्रेस करने का एक एनवायरनमेंट देती है, जिसकी वजह से कांग्रेस ने इंडिया में एक freely moving political system establish किया है कि कोई भी अपनी पार्टी क्रिएट कर सकता है, इलेक्शन लड़ सकता है, पावर में आ सकता है। और इसी के चलते हुए Morris Jones मानते हैं कि इंडिया में कांग्रेस ने पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को अचीव किया है, जो अपने आप में बहुत ही बड़ी बात है। अब हम उनके पॉलिटिकल कल्चर के आइडिया को समझते हैं। Morris Jones ये मानते थे कि जो ब्रिटिश इंडिया है उसने पॉलिटिकल सिस्टम को काफ़ी इंपैक्ट किया है इंडिया के, लेकिन जो इंडियन सोसाइटी है उसको पार्शियली इंपैक्ट किया है, पूरी तरह से इंपैक्ट नहीं किया है। इसी की वजह से इंडिया में दो तरह के पॉलिटिकल सिस्टम इस्टेब्लिश होते हैं, एक वेस्टर्न पॉलिटिकल कल्चर और एक इंडियन पॉलिटिकल कल्चर, जिसके चलते हुए इंडिया में तीन लेवल पर या तीन लैंग्वेज पर पॉलिटिकल कल्चर काम करते हैं। फर्स्ट लैंग्वेज पर पॉलिटिकल कल्चर जो काम करता है वो है मॉडर्न वेस्टर्न पॉलिटिक्स की लैंग्वेज, जिसमें पार्लियामेंट, रिप्रेजेंटेटिव इंस्टीट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन जैसी चीज़ों की बात होती है। और सेकंड लेवल की जो लैंग्वेज पाई जाती है वो है ट्रेडिशनल पॉलिटिक्स कल्चर की, जिसमें caste related association, religious related association जो है उस तरह की लैंग्वेज यूज़ होती है। और थर्ड और मोस्ट इंपॉर्टेंटली पाया जाता है इंडिया में Saintly Idioms. Saintly Idioms का मतलब है उन लैंग्वेज से जो गांधी यूज़ करते थे कि लोगों को स्टेटलेस सोसाइटी समझ नहीं आएगा तो वो समझाते थे राम राज्य की लैंग्वेज में। जैसे विनोबा भावे यूज़ करते थे कि लोगों को लैंड रिफॉर्म्स जैसी चीज़ें समझ नहीं आएगा तो वो भूदान जैसे शब्दों में बात करते हैं। सो इंडिया के कुछ ऐसे लीडर जो सेंट से कम नहीं माने जाते, वो जब ऐसी लैंग्वेज में बात करते हैं तो Morris Jones उसे Saintly Idioms का नाम देते हैं। अब हम बात करते हैं उनके व्यूज़ जो कांग्रेस पार्टी पर थे, क्योंकि कांग्रेस पार्टी पर उन्होंने काफ़ी डिटेल पर काम किया था, इसलिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि Morris Jones ने इंडिया के किस चीज़ को पॉलिटिकल मिरेकल कहा था, तो वो कौन सा करिश्मा था जो इंडिया में हुआ था। Morris Jones कहते हैं कि इंडिया ने पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को अचीव किया है, इंस्टीट्यूशन को बिल्ड किया है, और इन दोनों चीज़ों को लेकर आने में जो सबसे बड़ा हाथ है वो कांग्रेस पार्टी का है। तो इंडिया में अगर किसी ने पॉलिटिकल करिश्मा करके दिखाया है तो उसमें मेजर रोल कांग्रेस पार्टी का रहा है। कांग्रेस की वजह से ही कई सारी और चीज़ों को अम्ब्रेला प्रोटेक्शन मिलती है। अगर कांग्रेस ना होती तो federalism, social change, representative institution और ग्रुप मोबिलिटी भी जो है, इन सभी की जो ग्रोथ है वो बिल्कुल ना के बराबर होती। तो इसलिए Morris Jones मानते हैं कांग्रेस जो है इंडिया के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है। वो कांग्रेस को ओपन पॉलिटिकल सोसाइटी कहते हैं ओपन पॉलिटिकल सोसाइटी इसलिए कहते हैं कि कोई भी उस पार्टी को ज्वाइन कर सकता है, कोई भी उस पार्टी को छोड़ सकता है, फ्री है। और दूसरी पार्टीज भी कांग्रेस के साथ कंपीट कर सकती है। इवन जो ऑपोजिशन पार्टीज है वो कांग्रेस के साथ इंटरेक्ट करती थी। इंटरेक्ट करने का यहाँ पर मतलब ये है कि इंडिया और इसके लोगों के इंटरेस्ट में अगर कोई नई पॉलिसीज, कोई नया लॉ आ रहा है तो उसको लेकर वो कांग्रेस के साथ इंटरेक्शन में रहती थी, चर्चा करती रहती थी। एक और इंपॉर्टेंट बात Morris Jones कांग्रेस के लिए कहते हैं कि कांग्रेस जो है वो एक ग्रेट एजुकेटर था। ग्रेट एजुकेटर क्यों था कि कांग्रेस ने इंडिया में पॉलिटिकल एजुकेशन लोगों को दी थी। ये इलेक्शन क्या होते हैं, पार्लियामेंट क्या होता है, कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन अलग होते हैं, एमपी क्या होता है, एमएलए क्या होता है। ये जो पॉलिटिकल एजुकेशन इंडियन सोसाइटी को मिली, जो Rajni Kothari कहते हैं कि इंडियन सोसाइटी एक अपॉलिटिकल सोसाइटी है, ज़्यादा पॉलिटिकली एक्टिव नहीं है, उसको पॉलिटिकल एजुकेट करने में कांग्रेस का बहुत बड़ा रोल रहता है। इसलिए Morris Jones उसे कहते हैं कि कांग्रेस जो है एक ग्रेट एजुकेटर थी। Morris Jones ने 1967 और 97 इलेक्शन पर भी डिटेल में स्टडी की थी और वो मानते थे कि 1967 के इलेक्शन ऐसे इलेक्शन थे जिसमें कांग्रेस की मोनोपोली, कांग्रेस की डोमिनेंस जो है ख़त्म हो जाती है। लेकिन 1971 के ऐसे इलेक्शन होते हैं जिसमें कांग्रेस की डोमिनेंस दोबारा वापस आ जाती है, वन पार्टी डोमिनेंस इरा दोबारा शुरू होती है। 1971 के इलेक्शन कुछ ऐसे इलेक्शन थे जिसमें कांग्रेस को और भी ज़्यादा लेफ्टवर्ड ओरिएंटेशन दी थी इंदिरा गांधी के चलते हुए। गरीबी हटाओ जैसे स्लोगन जो इंदिरा गांधी ने लोगों को दिए थे उसकी वजह से काफ़ी पॉपुलर हो गई थी इंदिरा गांधी और कांग्रेस पार्टी, जिसके चलते हुए ऑपोजिशन पार्टीज को सेंट्रल गवर्नमेंट पर ज़्यादा डिपेंडेंट रहने के लिए फोर्स किया जाता है, क्योंकि अगर वो सेंट्रल गवर्नमेंट पर डिपेंडेंट नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ नहीं चलते, तो इसका मतलब ये बनता था कि वो लोगों के इंटरेस्ट के अगेंस्ट है, वो गरीबों के अगेंस्ट है। तो इस तरह से Morris Jones कहते हैं कि कांग्रेस पार्टी ने 1971 के बाद अपनी डोमिनेंस को दोबारा इस्टेब्लिश किया। अब हम बात करते हैं उनके most famous idea bargaining federalism की। बहुत लोगों को नहीं पता, लेकिन Bargaining Federalism का जो कंटेक्स्ट है वो प्लानिंग कमीशन के कॉन्टेक्स्ट में यूज़ करते हैं। वो कहते हैं प्लानिंग कमीशन एक ऐसी स्पेस है, एक ऐसी जगह है जहां पर डिफरेंट स्टेट्स जो हैं उनके इंटरेस्ट को लेकर कन्फ्लिक्ट चलते रहते हैं। उनके इंटरेस्ट को लेकर जो कन्फ्लिक्ट चलते हैं वो एक कंस्ट्रक्टिव कन्फ्लिक्ट है। तो इन कंस्ट्रक्टिव कन्फ्लिक्ट की वजह से ही बैलेंस ऑफ इंटरेस्ट है जो दूसरे स्टेट्स का बना रहता है, जिसकी वजह से वो कहते हैं कि जो इंडियन फेडरलिज्म है वो एक Bargaining Federalism है, एक सौदेबाजी का फेडरलिज्म है जिसमें हर स्टेट जो है अपने इंटरेस्ट को दूसरों के सामने रखती है। तो इस video को एंड करने से पहले कुछ बोनस फैक्ट्स को समझते हैं। Morris Jones ने नेहरूवियन पीरियड को नेहरूवियन प्रेसिडेंसी सिस्टम कहा था। Morris Jones मानते थे कि इंडिया में जो Dominant Party-System का टाइम है वो 1947 से लेकर 1967 तक चलता है। वो पंचायती राज को इंडिया के साइलेंट रेवोल्यूशन कहते हैं क्योंकि पंचायती राज ने रूरल एरियाज की ग्रोथ में काफ़ी बड़ी कंट्रीब्यूशन दी है, और वो जयप्रकाश नारायण को अनहैप्पी फिलोसफर कहते हैं। इस video को बनाने के लिए जो सोर्सेज को यूज़ किया गया है वो आपकी स्क्रीन के सामने है। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस तरह के कंटेंट को लेकर वीडियोस बनाता रहूं तो आप ज़रूर इस video को लाइक करना। इस video को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you.